सिर्सी के रेल्वे क्रासिंग पर हाईवे की सड़क पर गहरे गड़े दे रहे हाथ से को दावत वहीं सिर्सी रेल्वे क्रासिंग संबल मुरादाबाद रोड पर सड़क में गहरे गहरे गड़े हो गए हैं जिससे की दर्जनों बाइक सवार लोग जखमी भी हो रहे हैं, कई सवारियों को ले जाते हुए बैटरी रिक्सा पलट चुके हैं, जिससे की महिला पूस और छोटे छोटे बच्चे जखमी हो चुके हैं, जबकि इसी सड़क पर आलू से भरी ट्रेक्टर टॉली पलट चुक हैं, इस सड़क पर ट्रेफिक का आना जाना जदा रहता है, उसके बाजूद अभी तक सड़क की मरमत नहीं हुई है, यह नहीं पता चलता सड़क गड़े में या गड़े सड़क में हैं, वह दूसरी तरफ उत्तप्रदेश सरकार का सक्त आदेश है कि सारी सड़के गड़े मुक्त की जाएं, ताकि एक्सिडेंट तथा दुरघटनाएं ना हो सकें, लेकिन जिला संबल के P.W.D. विभाग आखे मुंद पड़ा है, साद विभाग को किसी बड़े हाथ से का इंतजार है, अब देखना ये होगा कि क्या विभागी लोग कुम करणी नीत से जागे या नहीं, युवा तक भारत समचार के लिए सिर्सा से इसरार आलम की नियूज रिपोर्ट बड़ा मुश्किल हो गया है, लेकिन आपको बताते चलें कि यहां लगातार ये जो गड़े हैं सड़कों में, कई महीरों से हैं, लेकिन उसके बावदूर भी P.W.D. ने इसे मरंबत कारियत नहीं किया है, इसकी बज़र से यहां आए जिन्चिन का लोगना, टैक्टर किला कारियों का लोटना एक आम बात है, जनिमत यहां पर कोई भी जानी माल का नुक्ता नहीं हुआ है, इसके बाद भी यहां पर P.W.D. अपनी पूरी लापरवाई बढ़ते हुए है, हम आपको पताते चलें कि यह जिर्ची मर्दबाद यह पो रोड है, कि यहां पर बज़रन भी आम बताएं आपको कि अब दीपा बली का भी तोहार बिल्को खरीब है, और यहां से लोगों का आना जाना लगातार जादा रहेगा, तो इसलिए कि कोई बड़ा हादिसा या कोई घटना ना घटे, तो इसे P.W.D. को लगातार इसे मरमत कराटना चाहिए, और इसे